नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। इस पर्टिकुलर वीडियो में बच्चे हम chromosome, जो NCERT 11th का चैप्टर है सेल cellbiology, उसका जो एक टॉपिक है बच्चे chromosome, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रत्येक साल नीट में भी प्रत्येक साल आप 2019, 20 की बात करें, 17 की बात करें, जैसे 19 में ये क्वेश्चन आया था, पहले आप क्वेश्चन देख ले बच्चे। देखिए नीट 19 में क्वेश्चन आया हुआ है, ये मेरा अपना मॉड्यूल सॉरी NCERT book है, इसमें हम पूरा मतलब सबको एक ही साथ समझते हैं कि एक ही जगह नोट्स बना ले ताकि ध्यान रहे। देखिए नीट 19 में क्या क्वेश्चन आया था पहले देख लें। The shorter and longer arm of sub metacentric chromosome are referred to as. Sub metacentric का जो शॉर्टर और लॉन्गर आर्म होता है, छोटा आर्म और लॉन्गर, लॉन्गर जो बड़ा आर्म होता है बच्चे, उसको क्या क्या कहा जाता है? छोटे को पी कहते हैं या क्यू कहते हैं, या बड़े को पी कहते हैं या क्यू कहते हैं। ओके, तो इन सभी क्वेश्चन का हम जवाब देंगे। एक बार हम ये टॉपिक पढ़ लेते हैं अच्छे से, इतना अच्छा chromosome पढ़ा देंगे बच्चे कि उससे बाहर कभी आ ही नहीं सकता है। जो क्वेश्चन आएगा आपको पता है कि जो भी क्वेश्चन आता है NCERT से बाहर नहीं आता है, मैक्सिमम क्वेश्चन NCERT से ही रहते हैं टॉपिक। तो हम chromosome को आज अच्छे से पढ़ेंगे, जो जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा है उसको डिस्कस करेंगे, चाहे वो नीट में हो, ग्रेजुएशन में हो या msc में हो। आप इस तीनों में कहीं भी हो बच्चे, चाहे नीट का तैयारी कर रहे हो या ग्रेजुएशन के किसी भी सेमेस्टर में हो या पार्ट में हो उसमें हो, या फिर msc entrance exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं बच्चे, सभी के लिए एलेवेंथ का NCERT और ट्वेल्थ का NCERT वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है बच्चे। मैक्सिमम क्वेश्चन 70% सिलेबस तो यहीं से कवर्ड है सब जगह का। नीट का तो 100% सिलेबस, नीट का तो 100% सिलेबस एलेवेंथ ट्वेल्थ का NCERT है। उसके अलावा ग्रेजुएशन हो और msc हो, तो चूँकि ग्रेजुएशन में गए हैं बच्चे तो नीट का सिलेबस तो सॉरी NCERT तो है ही एलेवेंथ ट्वेल्थ का, थोड़ा बहुत आप चूँकि बैचलर पढ़ रहे हैं तो उसमें ज़्यादा है, तो 30% वहाँ से सिलेबस है। और msc entrance exam बच्चे सिर्फ entrance exam के प्रिपरेशन करना चाहते हैं आप जूलॉजी का, तो वहाँ के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जूलॉजी बोटनी का किसी भी बच्चे msc करना चाहते हैं तो वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट है ही, यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो हम आइए हम पहले हम अपने नोट्स से, हम जो एक नोट्स बनाए हुए हैं बच्चे chromosome पर, कि सभी चीज़ को यहाँ दे दिया नॉलेज, इससे बाहर बच्चे कभी क्वेश्चन आ ही नहीं सकता है। chromosome के बारे में पहले हम अपना नोट्स पढ़ लेंगे, फिर आप NCERT पढ़ लें, उसके बाद क्वेश्चन बना के देखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके बच्चे, तो आइए स्टार्ट करते हैं chromosome. प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए, आपको मज़ा आएगा। और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले बच्चे, चाहे आप नीट में हो, ग्रेजुएशन हो या msc entrance exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हम सभी से सभी से अपडेटेड नोटिफिकेशन डालते रहते हैं। और क्या स्टडी मटेरियल चाहिए इन तीनों एग्जाम को क्लियर करने के लिए हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे समय समय पर। तो प्लीज़ हमारे चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें। ओके बच्चे, तो आइए स्टार्ट करते हैं।
chromosome, chromosome देखिए discovered by Strasburger and Hofmeister. ये लाइन NCERT में नहीं लिखा हुआ है बच्चे, नीट के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, नीट में इतना डीपली साइंटिस्ट का नाम नहीं पूछता है। हाँ, जो लिखा हुआ है जैसे मेंडल के बारे में पूछा हुआ था, टी एच मॉर्गन के बारे में पूछता है। टी एच मॉर्गन का जो एक स्टूडेंट था जो chromosome मैप लिया था स्टुअर्ट, उससे भी क्वेश्चन कई बार आया है नीट में। सभी चीज़ हम अपडेट करते रहेंगे बच्चे, कौन इंपॉर्टेंट है कौन नहीं इंपॉर्टेंट है, कौन कहाँ इंपॉर्टेंट है ये भी बताएंगे। तो स्ट्रॉसबर्गर और हॉफमिस्टर ये msc entrance exam के लिए इंपॉर्टेंट है, वहाँ एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था chromosome डिस्कवर्ड बाय, तो स्ट्रॉसबर्गर एंड हॉफमिस्टर, ध्यान रखें इंपॉर्टेंट है वहाँ के लिए। ओके, नीट के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चे, सभी चीज़ हम साथ साथ बताते जाएंगे। लेकिन जितना भी हम बता रहे हैं बच्चे, जितना भी हम बता रहे हैं, बस इतना को आप इसका यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप whatsapp number है हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, हम आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे। ओके, नहीं तो जितना हम बता रहे हैं बस इतना आप जानकारी ले ले बच्चे। आप किसी भी स्टेज पे हो, चाहे नीट में हो, ग्रेजुएशन में हो या msc entrance exam की तैयारी कर रहे हो, और यदि ये पूरा पढ़ लिए जितना हम बता दिए बच्चे, इससे बाहर कोई क्वेश्चन आ ही नहीं सकता। अगर किसी एग्जाम में इससे बाहर क्वेश्चन आया तो प्लीज़ आप हमें दिखाएं, तब हम बात मानेंगे। ओके, क्योंकि बच्चे आपसे तो ज़रूर हम सीनियर हैं ही, बहुत सारा अनुभव है हमें, हम दे-, यही देखते रहते हैं, पढ़ने पढ़ाने का ही काम करते हैं, तो, तो हमें पता है कहाँ क्या पूछा जाता है। तो आप विश्वास करें, विश्वास सबसे बड़ी चीज़ है। ओके, विश्वास कीजिएगा तभी सक्सेस होइएगा आगे, चाहे आप हो या हम हो, कोई हो बच्चे। आगे पढ़ते हैं, term chromosome was given by, chromosome शब्द दिया कौन दिया था तो वाल्डेयर। और chromatin, term chromatin was given by Fleming. Term chromatin ध्यान रखें, सब अलग अलग है, इंपॉर्टेंट है। Term chromatin was given by Fleming और term chromosome was given by Waldeyer. आगे पढ़ते हैं, आप एक और क्वेश्चन आता है बच्चे, मैक्सिमम पूछा जाता है, पहले एम्स के एग्जाम में पूछा गया था, एम्स 2017 में पूछा गया था कि डॉग में, डॉग में chromosome नंबर कितना होता है, लेकिन अब एम्स का एग्जाम तो होता नहीं है अलग से, तो आपने पूछा जाता है, लेकिन फिर भी ग्रेजुएशन में नहीं तो msc entrance exam में आपको कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन मिल जाता है। नंबर किसमें कितना chromosome का नंबर है, तो उस टॉपिक को पढ़ लेते हैं। मोर देन सफिशिएंट बच्चे, फिर बोलेंगे मोर देन सफिशिएंट है हमारा, पूरा टॉपिक पढ़ ले अच्छे से, आप अपना एक इससे नोट्स बना ले आराम से पॉज करके, नहीं तो आपको पीडीएफ चाहिए तो हम पीडीएफ अवेलेबल करा देंगे आपको व्हाट्सअप पर, और बस इससे ज़्यादा कहीं नहीं है। पढ़ते हैं, number of chromosome is constant in different individual of species. किसी एक स्पीसीज के अलग-अलग इंडिविजुअल में, डिफरेंट इंडिविजुअल मतलब क्या है, किसी एक स्पीसीज, स्पीसीज क्या होता है बच्चे जानते हैं आप आपस में, जैसे ह्यूमन एक स्पीसीज है, डॉग एक स्पीसीज है, कैट एक अलग स्पीसीज है, एलिफेंट एक अलग स्पीसीज है। ओके, तो सभी में, लेकिन ह्यूमन जैसे एक स्पीसीज चाहे लड़का हो या लड़की हो, सभी में chromosome का नंबर कांस्टेंट होगा, वही है is constant in different individual of species. अलग अलग एक स्पीसीज के अलग अलग इंडिविजुअल में chromosome का नंबर कांस्टेंट होता है, समझ रहे हैं। जैसे ह्यूमन का ही बात कर लें, ह्यूमन चाहे मेल हो या फीमेल हो, दोनों में chromosome का नंबर 46 होता है बच्चे। ओके, वही है डॉग में, जितना भी डॉग होगा, चाहे मेल डॉग हो या फीमेल डॉग हो, उसमें chromosome का नंबर कांस्टेंट होगा। लेकिन एलिफेंट में भी chromosome का नंबर कांस्टेंट होगा, लेकिन दोनों में अलग अलग होगा। अलग अलग स्पीसीज में अलग होगा, लेकिन एक स्पीसीज के अलग अलग इंडिविजुअल में सेम होगा, ध्यान रखें बस। अब देख लेते हैं, ये क्वेश्चन पहले एम्स में पूछा जाता था, लेकिन कई अभी 2-3 साल से नहीं आया है, नीट में तो अभी नहीं आया है, लेकिन हो सकता है अगर आगे पूछ दे, आसान है, एक बार पढ़ लें आप, नहीं तो msc के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही। देखिए बच्चे, number of chromosome in somatic cell, पहले तो हम देखेंगे कि सोमेटिक सेल में chromosome का नंबर कितना है। सोमेटिक सेल में आप जानते हैं जो डिप्लॉयड सेल होता है, ठीक, और number of chromosome gamete या हेप्लॉयड सेल, उसके बाद देखेंगे गैमिट में कितना है या हेप्लॉयड सेल में कितना है। ओके, देखते हैं ह्यूमन, ह्यूमन को तो पता है, ह्यूमन में जो सोमेटिक सेल है जिसको टू एन होता है कितना है, 46 है, तो हेप्लॉयड में कितना हो जाएगा, N equal to twenty three, या गैमिट में 23 chromosome होता है। पी मटर के बारे में पढ़े हुए हैं, मेंडल तो इसी पे एक्सपेरिमेंट किया ही था अच्छे से, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Two N equal to fourteen है, एन इक्वल टू सेवन होगा, हेप्लॉयड में सेवन होगा। मेज, मेज में है सोमेटिक सेल में कितना है, two N equal to twenty है, तो एन कितना होगा, सीधे आधा टेन हो जाएगा। अनियन देखें, अनियन जो प्याज होता है उसमें two N equal to sixteen होता है, एन इक्वल टू एट होता है। ये इंपॉर्टेंट है बच्चे। ओफियोग्लोसम, इसमें मैक्सिमम number of chromosome है, सबसे ज़्यादा इसी में होता है, तो ये थोड़ा ध्यान रखिए। ओफियोग्लोसम ये पूछा जाता है, msc entrance exam में पूछा था, इसलिए बोलते हैं इंपॉर्टेंट है। ओफियोग्लोसम में टू एन इक्वल टू बारह सौ साठ, टू एन इक्वल टू बारह सौ साठ और एन इक्वल टू छः सौ तीस, एन इक्वल टू बच्चे छः सौ तीस। ये 2021 के entrance exam में भी msc में आया हुआ है, वीडियो पूरा बना हुआ है बच्चे, आप हमारे चैनल पर जाएं, D U M S C entrance exam का पेपर देख सकते हैं, Delhi University का, आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। उस बार, इस बार उसमें पूछा हुआ है। ठीक, चिंपैंजी, चिंपैंजी भी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पूछा जाता है क्योंकि चिंपैंजी ह्यूमन सब लगभग, लगभग इसका जो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है थोड़ा सिमिलर है, पूछा जाता है। Two N equal to forty eight है और N equal to twenty four है। ट्रिटिकम एस्टिवम देखे बच्चे, वीट जो होता है वो ट्रिटिकम एस्टिवम ही है, वीट का जो बायोलॉजिकल नेम है ट्रिटिकम एस्टिवम है, उसमें सिक्स एन होता है। सोमेटिक सेल में कितना होता है, six N equal to forty two है, हेक्साप्लॉइड होता है, डिप्लॉयड नहीं होता, वो हेक्साप्लॉइड होता है। और एन गैमिट में कितना होगा, 21। ओके, तो ये chromosome का नंबर था, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चे, ग्रेजुएशन और msc के लिए इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन यहाँ से आता ही है प्रत्येक साल, तो थोड़ा ध्यान, ध्यान रखें। आगे देखते हैं जीनोम। जीनोम शब्द के बारे में बहुत बार आप सुने होंगे, जीनोम क्या होता है देख लेते हैं, chromosome का ही टॉपिक है, ठीक है बच्चे, बस छोटा टॉपिक है, एक पेज और होगा, उसके बाद NCERT देख लेंगे, बस मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा। जीनोम तीन चार डेफिनेशन आप देख लें, सभी को अलग अलग प्रकार से, अगर कहीं क्वेश्चन आ जाएगा, कोई एक डेफिनेशन आ जाएगा तो आप वो जीनोम को डिफाइन कर सकते हैं, अच्छे से लिख सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में भी हो तो तीनों डेफिनेशन हो तो तीनों उसका जवाब हो सकता है। देखते हैं क्रोम सबसे हाँ एक बच्चे में बोलना भूल गया कि क्रोमेटिन शब्द जो फ्लेमिंग दिया था वो आपके NCERT में भी लिखा हुआ है। क्रोमेटिन शब्द जो फ्लेमिंग दिया हुआ है, फ्लेमिंग ने क्रोमेटिन शब्द दिया था, टर्म दिया था, वो आपके NCERT में भी लिखा हुआ है, लेकिन वाल्डेयर के बारे में नहीं लिखा हुआ है। Genome, set of chromosome present in gamete. Gamete में, गैमिट पता है बच्चे, male gamete female feeling female gamete जो होता है, जब स्पर्मेटोजेनेसिस सुने होंगे, फीमेल में ऊजेनेसिस जो होता है, उसके बाद जो गैमिट बनता है तो उसमें कितना chromosome नंबर होता है, हेप्लॉइड होता है, आपको ही पता है। तो जितना भी chromosome उसमें प्रेजेंट होता है उसी को जीनोम कहते हैं। तो set of chromosome present in gamete या haploid set of chromosome present in gamete. Gamete के अंदर जो हेप्लॉइड सेट है, जैसे two N equal to forty six human में देखे थे, एन इक्वल टू कितना था, ट्वेंटी थ्री था, वो क्या है, जीनोम है, एक सेट है, हेप्लॉइड सेट है। और डेफिनेशन क्या है इसका, a complete set of chromosome which is inherited, complete set of chromosome which is inherited as a unit by one parent during reproduction. करा है chromosome का वो कंप्लीट सेट जो रिप्रोडक्शन के समय किसी एक पेरेंट से इनहेरिट होता है। सुने आप, जैसे स्पर्म में 23 chromosome होता है, ओवम में 23 chromosome होता है बच्चे। स्पर्म मेल पेरेंट से आता है, ओवम फीमेल पेरेंट से आता है, दोनों अलग-अलग जीनोम, जीनोम है। किसी एक पेरेंट से आना, जैसे मेल से ही आया 23 तो वो जीनोम है, या फीमेल से आया 23 वो भी जीनोम है। ओके बच्चे, रिप्रोडक्शन के समय। आइए एक क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन भी पूछा जाता है नीट में, क्वेश्चन तो जरूर आता है बच्चे, नीट में एक बार इससे क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है 42 chromosome प्रेजेंट, इसका मतलब बच्चे प्रेजेंट ध्यान रखें, हम आगे यही टर्मिनोलॉजी को यूज़ करेंगे ताकि कम लिखना पड़े। 42 chromosome present in wheat, wheat में वही ट्रिटिकम एस्टिवम में देखे थे बच्चे जो पहले, उसमें 42 chromosome प्रेजेंट है। देन हमसे पूछ रहा है number of chromosome in genome, genome में chromosome का नंबर कितना होगा एंड गैमिट में, जीनोम में कितना होगा और गैमिट में कितना होगा बच्चे देखें। तो देखिए जीनोम में number of chromosome in genome कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट एक फार्मूला है number of chromosome in genome का, total number of chromosome in somatic cell, somatic cell में टोटल नंबर ऑफ chromosome कितना है, तो यहाँ 42 था। और उसके बाद पोलाइडी लेवल, पोलाइडी लेवल देखना बहुत ज़रूरी है बच्चे, किसी में जीनोम और गैमिट में सेम होता है नंबर, लेकिन जो ट्रिप्लॉइड या हेक्साप्लॉइड हो तो जीनोम और गैमिट में कभी-कभी सेम होता है बच्चे जब वो हेप्लॉइड डिप्लॉइड हो, लेकिन जैसे ही मल्टी न्यूक्लिएट होने लगता है, हेक्साप्लॉइड जैसे हो गया, ऑक्टाप्लॉइड हो जाएगा, तो वहाँ थोड़ा बहुत दोनों में डिफरेंस होने लगता है। तो जीनोम का डिफिनेशन सीधे है, फॉर्मूला देख ले, number of total chromosome in somatic cell upon ploidy level. तो यहाँ कितना है, सोमेटिक सेल में chromosome का नंबर बयालीस है, पोलैरिटी लेवल है सिक्स, तो जीनोम में chromosome कितना होगा सेवन, जीनोम में chromosome कितना होगा अच्छा सेवन, और गैमिट तो सीधे आधा हो जाता है, गैमिट सीधे आधा हो जाता है, जो भी पोलैरिटी लेवल है उसका आधा कर दीजिए वो गैमिट में होगा, तो डी ऑप्शन सही है। जीनोम में सात होगा, जीनोम में सेवन होगा और गैमिट में आधा कर दीजिए, बयालीस का आधा इक्कीस होगा। ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ओक्टापोलाइड से भी पूछ सकता है। तो गैमिट में क्या करना, ओक्टापोलाइड मान लीजिए कुछ भी ले लेते हैं, मान लीजिए eight N is equal to sixty four है, eight N equal to sixty four है, आपसे पूछ ले गैमिट में कितना होगा, तो गैमिट में कितना होगा बच्चे थर्टी टू, गैमिट में कितना होगा थर्टी टू होगा, लेकिन जीनोम में कितना होगा तो sixty four upon eight, sixty four upon eight वहाँ एट हो जाएगा। ध्यान रखिए दोनों अलग अलग क्वेश्चन है। ओके, आप देखिए ये वी वी आई है, इंपॉर्टेंट है, नीट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है क्वेश्चन, इसलिए इसको हम वी वी आई किए हुए हैं। Chromosome morphology is studied in metaphase. Chromosome का जो मॉर्फोलॉजी हम स्टडी करते हैं मेटाफेज में, वही जो क्वेश्चन बचे आगे हम पढ़ेंगे उसका बेस बना रहे हैं। मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक जो पढ़ेंगे उसी का हम एक बेस बना रहे हैं। तो वो मॉर्फोलॉजी है chromosome का कि अलग अलग शेप कहाँ कहाँ क्या होता है उसका हम बेस बना रहे हैं। वही है chromosome morphology is studied in metaphase. Chromosome का जो मॉर्फोलॉजी हम स्टडी करते हैं किस स्टेज में, मेटाफेज स्टेज में। बिकॉज कारण क्या है, कारण भी आपको पता होना चाहिए, because maximum condensation of chromosome occur in metaphase, क्योंकि chromosome का जो मैक्सिमम कंडेंसेशन होता है, अच्छा शेप पकड़ता हुआ कब, मेटाफेज स्टेज में ही उसका मैक्सिमम कंडेंसेशन होता है। ध्यान रखें maximum condensation of chromosome occur in metaphase, ये भी लाइन अपने आप में इंपॉर्टेंट है। ये लाइन बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, सारा इन लाइन को अंडरलाइन कर लें, दो से तीन बार पढ़ लें, ध्यान रखें हमेशा। इससे भी क्वेश्चन बन सकता है कि chromosome के स्टडी को हम कब, chromosome के मॉर्फोलॉजी को हम कब स्टडी करते हैं तो मेटाफेज में। क्यों? क्योंकि उसमें मैक्सिमम कंडेंसेशन होता है chromosome का। और ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है बच्चे, shape of chromosome studied in morphology metaphase में, मॉर्फोलॉजी मेटाफेज में ध्यान रखें एम एम न्यूमोनिक्स अच्छे से बन चुका है, मतलब ध्यान रख सकते हैं एम एम मतलब मेटाफेज में हम मॉर्फोलॉजी स्टडी करते हैं chromosome का, लेकिन शेप स्टेज, शेप का स्टडी हम करते हैं बच्चे एनाफेज में। शेप किस प्रकार का होगा, कहीं जे शेप है, कहीं एल शेप है, कहीं वी शेप है, कहीं आई शेप है, आगे देखेंगे वो हम एनाफेज में स्टडी करते हैं। दोनों अलग अलग चीज़ है, दोनों इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन कर ले अच्छे से बच्चे। यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ से नीट में क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ से नीट में क्वेश्चन आया हुआ है, तो इम्पोर्टेंट है बच्चे, आप लोग ध्यान नहीं देते हैं। सारा क्वेश्चन बच्चे NCERT से ही रहता है। 95 क्वेश्चन अगर 95% देखें तो सिलेबस NCERT, NCERT से ही रहता है। जैसे 90 क्वेश्चन अगर नीट में पूछा जाता है तो अठहत्तर, सतहत्तर मतलब छियासी सतासी क्वेश्चन बच्चे NCERT से ही रहता है, एक दो क्वेश्चन बाहर से रहता है। अब एक दो क्वेश्चन बाहर से रहता है बच्चे, उसके लिए बच्चे इधर उधर किताब, रेफरेंस बुक, सब मोटा मोटा रेफरेंस बुक, एमटीजी तो ये तो वो पढ़ते रहते हैं और NCERT को अच्छे से नहीं कंप्लीट कर पाते हैं बच्चे। NCERT को 10 डिजिट में 10 से 12 बार, चाहे एलेवेंथ का NCERT हो या ट्वेल्थ का NCERT हो, 11 से 12 बार आप अच्छे से इधर से उधर पढ़ लें।
बस मोर देन सफिशिएंट है। ग्यारह से बारह बार उसको पढ़ लें, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा बच्चे। जो दो तीन क्वेश्चन इधर उधर से भी आता है तो इतना पढ़ने के बाद आपको इतना नॉलेज हो जाएगा कि भविष्य में आप कभी पीछे मुड़ के नहीं देखिएगा, भविष्य में कभी भी। और एक बार अच्छे से मेहनत कर लें, एक बार अच्छे से मेहनत कर ले बच्चे, आपका नीट हो न हो, ग्रेजुएशन में अच्छा नंबर आए नहीं आए, msc entrance exam हो न हो न बच्चे, लेकिन आप अच्छे से टीचिंग कम से कम अच्छे से कर पाइएगा बच्चे। नॉलेज कभी बेकार नहीं जाता है, तो जी भर के मेहनत कर लीजिए बच्चे। एलेवेंथ ट्वेल्थ के NCERT को इधर से उधर कंप्लीट कर लिए, ग्यारह से बारह बार पढ़ के देखे बच्चे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। नहीं कुछ तो कम से कम आप अच्छा पढ़ा लेंगे। और अच्छे शिक्षक की भी अपने भारत देश में बहुत कमी है, तो बच्चे पढ़ें अच्छे से, बस NCERT को अच्छे से कंप्लीट करें, मोर देन सफिशिएंट है। ठीक है, आगे देखते हैं हम। अब वही जो मॉर्फोलॉजी और शेप देखेंगे बच्चे, आइए देखते हैं यहाँ पर टाइप्स। सबसे पहला देखेंगे हम मेटासेंट्रिक। ये मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक देखेंगे किस बेसिस पे, तो सेंट्रोमियर के पोजीशन के बेसिस पे। किस बेसिस पे बच्चे, सेंट्रोमियर के पोजीशन के बेसिस पे। ओके, देखिए मेटासेंट्रिक में क्या है, नीट में क्वेश्चन आता है इससे, इसलिए इंपॉर्टेंट है बच्चे। ये दो तीन साल से ट्रेंड चल रहा है। 2019 में भी क्वेश्चन दिखाए थे, 2018, 2017, 2021 में भी एक क्वेश्चन आया हुआ था इसमें। 2021 में भी सेंट्रोमियर से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है chromosome में। ध्यान रखिए बच्चे, इंपॉर्टेंट है। अब आप पे है, आप इसको कितना सीरियस लेते हैं। Metacentric, centromere is at centre of chromosome. जो सेंट्रोमियर होता है बच्चे, ये, ये chromosome के सेंटर में हो, ठीक, chromosome के सेंटर में होगा। उसके बाद क्या होगा, तो ऑलमोस्ट इक्वल आर्म्स, तो ऊपर का जो आर्म बनेगा और नीचे, नीचे का जो आर्म बनेगा दोनों इक्वल होगा, बराबर होगा, ठीक है। Centromere is at centre of chromosome, उससे क्या होगा परिणाम कि इक्वल आर्म बनेगा, दोनों आर्म का जो रेशियो होगा इक्वल होगा, वन इज टू वन, ठीक है। ध्यान रखिए एनाफेज में शेप क्या होता है, वी शेप। आपको पता है मॉर्फोलॉजी स्टडी करते हैं मेटाफेज में, मॉर्फोलॉजी स्टडी करते हैं मेटाफेज में, शेप कहाँ स्टडी करते हैं बच्चे, एनाफेज में। तो एनाफेज में इसका शेप क्या होगा, वी शेप। सभी लाइन इंपॉर्टेंट है बच्चे, सभी लाइन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। वी शेप कैसे ध्यान रख सकते हैं, तो एम वी, आपका कोई दो मित्र हो सकता है जिसका नाम हो मंजेश वर्मा, मंजेश वर्मा तो एम वी, मेटासेंट्रिक में वी शेप, मेटासेंट्रिक में वी शेप, ध्यान रखिए बच्चे। नेक्स्ट देखते हैं सब मेटासेंट्रिक। सब मेटासेंट्रिक chromosome क्या होता है, तो इसमें क्या है, centromere is away from centre. Centre देखिए बच्चे, सेंट्रोमियर सेंटर यहाँ होना चाहिए लेकिन वहाँ से थोड़ा दूर है, तो centromere is away from centre, ठीक। उसमें क्या होगा, a short and a long arm, एक छोटा देखिए ऊपर वाला आर्म छोटा हो गया, नीचे वाला आर्म बड़ा हो गया, तो उसमें क्या होगा कि एक छोटा एक लंबा आर्म बन जाएगा। ध्यान रखिए सभी लाइन इंपॉर्टेंट है बच्चे, दो से चार बार इसको आप पढ़ लें, कॉपी में लिख लें, ठीक। आप बता ही दिया आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आपको अवेलेबल करवाएंगे।
एक छोटा एक बड़ा आर्म बनेगा। शेप एनाफेज में शेप क्या होगा बच्चे? एल शेप। एनाफेज में ए शेप क्या होगा? एल शेप, ध्यान रखें, एस एल। क्या याद रखेंगे? साला, हम लोग अक्सर बोल देते हैं साला, तो सब metacentric L shape, सब metacentric L shape, सब मेटासेंट्रिक एल शेप। बच्चे दो से चार बार बोल दें, क्वेश्चन आएगा। ट्रेंड बन चुका है नीट में, ग्रेजुएशन में, msc में भी आया हुआ क्वेश्चन, तो ट्रेंड बन चुका है। जितना अच्छा से आप मेमोराइज कर लें, अभी जितना मेहनत कर लें, आपको फ्यूचर में काम ही आएगा। तो ठीक, नेक्स्ट देखते हैं एक्रोसेंट्रिक, इंपॉर्टेंट ये सब टर्मिनल सेंट्रोमियर क्या है बच्चे? सब सेंट्रोमियर जो होगा सब टर्मिनल, मतलब टर्मिनल से हल्का नीचे होगा। Centromere is very close to end, देखते हैं एंड बच्चे ये है, एंड ये है, उसके बहुत क्लोज है, मतलब समझिए कि एंड पर ही है लेकिन उसके हल्का नीचे है। इससे क्या होगा, one very shorter and one very long arm, एक बहुत छोटा, ऊपर वाला जो है बहुत छोटा है, नीचे वाला एक बहुत बड़ा आर्म बन चुका है, एक बहुत छोटा एक बहुत बड़ा आर्म बन चुका है बच्चे, उसी को कहते हैं एक्रोसेंट्रिक chromosome. ठीक, इसमें शेप क्या होगा? जे शेप, शेप क्या होगा? जे शेप होगा। और मैक्सिमम आर्म रेशियो, इसी से क्वेश्चन आता है बच्चे, आर्म रेशियो से अगर क्वेश्चन आता है मैक्सिमम तो इसी से। मैक्सिमम आर्म रेशियो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो यहीं में। मैक्सिमम आर्म रेशियो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? एक्रोसेंट्रिक में ही, क्योंकि मान लीजिए छोटा का साइज ले लेते हैं बच्चे तीन और बड़ा का आई साइज लेते हैं बारह, तो देखिए बारह बटे तीन चार, जो आर्म रेशियो मैक्सिमम होगा यही होगा। एक छो-, बहुत छोटा आर्म, एक बहुत लंबा आर्म, क्वेश्चन यहीं से बनता है। इसके छोटे आर्म को क्या कहते हैं? तो पी, छोटे को क्या कहते हैं? बी, पी पेटाइट, और बड़े को क्या कहते हैं? क्यू आर्म कहते हैं बच्चे। यही क्वेश्चन था नीट 2019 में। हाँ सॉरी, इसका शेप बोलना भूल गए। तो एक्रोसेंट्रिक का शेप क्या है? जे शेप। कैसे ध्यान रखेंगे? एजे, अजय, आपका कोई मित्र होगा अजय, तो acrocentric J shape, acrocentric J shape. सभी का शेप बच्चे एक बार फिर ट्रिक देख लें। Metacentric V shape, Manjesh Verma M V, फिर कहते हैं सब मेटासेंट्रिक एल शेप, साला नहीं कहते आप, हम अक्सर बोल देते हैं साला, ये साला, ये कैसे होगा? तो सब मेटासेंट्रिक एल शेप और Ajay acrocentric J shape. Trick से बच्चे आपको याद कराते हैं क्योंकि हमें अनुभव है, लंबा अनुभव है, तो आसानी से आप जुड़े रहेंगे तो सभी विषय। इसके अलावा भी कोई एलेवन ट्वेल्थ का NCERT में कोई भी प्रॉब्लम हो बच्चे, चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री biology भी हो, ग्रेजुएशन रिलेटेड हो, msc entrance exam related हो, कोई भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए, कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो बच्चे आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आपकी मदद करेंगे। फिर है टीलोसेंट्रिक, देखते हैं बच्चे टीलोसेंट्रिक क्या है। सेंट्रोमियर इज एट टिप, इसमें पूरे के पूरे टिप पर सेंट्रोमियर है, सेंट्रोमियर पूरे के पूरे टिप पे है, एक ही आर्म दिखेगा बच्चे आपको, जो एनाफेज स्टेज में एक ही आर्म दिखेगा, दूसरा नहीं दिखेगा, ठीक है, ओनली वन आर्म। शेप क्या है? आई शेप। देखते हैं बच्चे, एक ऊपर है टिप पर सेंट्रोमियर है, एक नीचे आर्म है, तो आई शेप बनता है, ठीक। तो कैसे याद रखेंगे? जो ट्वेल्थ के biology में हम लोग पढ़े T I plasmid, T I plasmid के बारे में बहुत ज़्यादा प-, पढ़ते हैं बच्चे। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन में जो हम पढ़ते हैं प्लाज्मिड, टी आई प्लाज्मिड, तो टी आई मतलब telocentric I shape, telocentric I shape, दो से चार बार बोल लें, आसान है।
देखिए बच्चे, एटिपिकल chromosome है। टिपिकल chromosome के पास क्या क्या होता है तो दो डीएनए होगा, दो क्रोमेटिड होगा, दो काइनेटोकोर होगा और चार टीलोमियर होगा। ध्यान रखिए टिपिकल chromosome है चार टीलोमियर, दो काइनेटोकोर, दो क्रोमेटिड, दो डीएनए। एमसीक्यू में पूछ सकता है, पूछेगा कि टिपिकल chromosome के पास क्या क्या होता है, तो ये सब दिया रहेगा, कोई और ऑप्शन होगा उसमें से आपको बताना होगा। ओके, तो ये chromosome के बारे में जो हमारे नोट्स में था वो हम आपको अच्छे से बता दिए, इससे बाहर नहीं आ सकता बच्चे, इससे बाहर नहीं आएगा। अब उसी को थोड़ा NCERT आप पढ़ लेते हैं। आप देखिए आपको NCERT लल्लू लगेगा बच्चे, एकदम लगेगा कि हम सब पढ़ चुके हैं। ऑब्वियसली हम सब पढ़ चुके हैं, जितना NCERT में दिया हुआ है उससे कुछ ज़्यादा ही पढ़ लिए हैं, जो कि आपको नीट में, ग्रेजुएशन में, msc सभी जगह काम आएगा बच्चे। इससे बाहर यदि आप कहीं कोई क्वेश्चन मिलता है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन बच्चे, प्रैक्टिस के लिए तो कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है बच्चे, वो कोई भी आपको एक डिफिकल्ट से डिफिकल्ट क्वेश्चन देंगे, कहेंगे इसका जवाब बताओ, लेकिन वो सब क्वेश्चन आता ही नहीं है। आप भी देखें, अगर नीट का एग्जाम दिए होंगे बच्चे, इतना आसान आसान क्वेश्चन पूछता है कि बच्चा वहाँ पर जाके माथा सर पे हाथ रखते हैं कि कहाँ से हम पढ़ लिए होते हैं। बच्चे वहाँ बहुत लल्लू पूछता है, इसलिए तो कटअप इतना ज़्यादा जाता है। तो एग्ज़ाम तो लल्लू ही रहता है, सॉरी एग्ज़ाम में क्वेश्चन तो आसान ही रहेगा, तो आप क्यों ना अच्छे से पढ़ के जाएँ। डिफिकल्ट क्वेश्चन सब को के पीछे पढ़ेंगे तो आजीवन पढ़ते रह जाएंगे बच्चे, कहीं सफलता हाथ नहीं लगेगी। तो थोड़ा विश्वास करें। आइए हम पढ़ते हैं NCERT ये। You may recall that the interphase nucleus has a loose and indistinct network of nucleoprotein fibers called chromatin. कह रहा है कि आपने इसको पढ़ा है कि इंटरफेज nucleus के पास जो लूज और इनडिस्टिंक्ट न्यूक्लियोप्रोटीन का नेटवर्क होता है उसको क्या कहते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं। लेकिन but during different stage of cell division, cell division के अलग अलग स्टेजेस पर हमको अब chromosome देखता है। So structured chromosome in place of the nucleus, nucleus के स्थान पर। Chromatin contains DNA and some basic protein called histone. Chromatin जो है, क्रोमेटिन क्या क्या कंटेन करता है? क्रोमेटिन कंटेन्स डीएनए। NCERT का एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है वहाँ पर क्रोमेटिन क्या क्या कंटेन करता है। तो chromatin contain DNA and some basic protein called histone, और कुछ बेसिक प्रोटीन है हिस्टोन, आर्जिनिन, हिस्टिडीन होता है, ध्यान रखिए। लेकिन some non histone protein and also RNA, और कुछ नॉन हिस्टोन प्रोटीन जो स्काफोल्ड प्रोटीन जेनेटिक्स में पढ़ते हैं बच्चे, यदि जेनेटिक्स पढ़ना है पूरे नोट्स के साथ हमको पढ़ाएंगे, आप मैसेज करें, बहुत इतना अच्छा से पढ़ा देंगे बच्चे जेनेटिक्स। कभी भी कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे उसका न्यूमेरिकल हो, कलर ब्लाइंडनेस से रिलेटेड हो, हीमोफीलिया से रिलेटेड हो, कोई भी क्वेश्चन हो बच्चे, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, कुछ नॉन हिस्टोन प्रोटीन और आरएनए भी प्रेजेंट होता है। A single human cell has approximately 2 meter long thread of DNA distributed along, along its 46 pair of chromosome. करा है सिंगल ह्यूमन, एक अकेला ह्यूमन के पास कितना 2 मीटर लंबा डीएनए का लंबाई लगभग 2 मीटर है, जो कि 46 chromosome में डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। You will study the details of DNA packaging in the form of chromosome class twelfth. Correct, class twelfth में हम पैकेजिंग ऑफ डीएनए के बारे में बचे, MBI molecular basis of inheritance जो चैप्टर है वहाँ यही पढ़ा जाता है। यदि आपको पढ़ना है तो आप हमें मैसेज करें, अच्छे से पढ़ाएंगे।
आगे देखते हैं, every chromosome visual only in dividing cell. Chromosome आपको सिर्फ डिवाइडिंग सेल में ही दिखेगा बच्चे। Essentially has a primary constriction और द सेंट्रोमियर. उसके पास एक जरूरी है सभी में, प्रत्येक chromosome के पास सेंट्रोमियर तो होगा ही, जिसको प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन भी कहते हैं, ठीक। On the sides of which disc shaped structure called kinetochore are present. जिसके साइड में एक डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर होता है बच्चे, देखिए यही सेंट्रोमियर है, यहाँ पर सेंट्रोमियर है, इसके चारों बगल एक डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर है जिसको काइनेटोकोर कहते हैं। काइनेटोकोर क्या है? डिस्क शेप्ड, शेप इसका ध्यान रखें, डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर है और स्पिंडल फाइबर काइनेटोकोर से ही अटैच रहता है। Spindle fibre attach to kinetochore, spindle fibre attach to kinetochore. NEET में क्वेश्चन आया हुआ है, इंपॉर्टेंट है। सभी चीज़ को बच्चे यहीं पर हम बता देते हैं, आप भी अपने अगर NCERT का बुक है तो वहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। एक ही जगह, सबको एक ही जगह रखें ताकि एक जगह देखने में आपको आसानी हो। जब अंत में एक बार क्विक रिवीजन कीजिएगा तो सभी को एक जगह देख सकें। Centromere holds two chromatid of chromosome. Centromere क्या करता है तो क्रोमेट, जो chromosome का दोनों क्रोमेटिड है दोनों को होल्ड करता है, पकड़ के रखता है। आप देखिए, based on the position of centromere the chromosome can be classified into four types. Centromere के पोजीशन के बेसिस पर हम chromosome को चार भाग में बांट सकते हैं। सबसे पहला है मेटासेंट्रिक chromosome. इसमें क्या होता है, हैज़ मिडिल सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर क्या है बच्चे, बीच में होता है, पहले पढ़ चुके हैं। शेप क्या है, वी शेप है, एम बी मंजेश वर्मा ट्रिक था वहाँ पर। दोनों आर्म क्या होता है, इक्वल होता है, चूंकि बीच में है तो दोनों इक्वल आर्म होगा। Have two equal arms of the chromosome, ठीक। फिर देखते हैं द सब मेटासेंट्रिक, आसान लगेगा बच्चे सब आपको। The sub metacentric chromosome has centromere slightly away from the middle, middle से हल्का ऊपर होगा, ठीक है। Resulting into one shorter arm and one longer. इसमें भी एक छोटा और एक बड़ा आर्म बनता है, लेकिन ज़्यादा छोटा ज़्यादा बड़ा नहीं, बस छोटा बड़ा आर्म बनता है, ठीक। और साला याद होगा, सब metacentric L shape, L shape वहाँ पर बच्चे, NCERT तो सभी शेप को डिस्कस भी नहीं करता है। फिर है in case of acrocentric chromosome, acrocentric chromosome के केस में the centromere is studied situated close to end. Acrocentric में जो सेंट्रोमियर होता है एक एंड के, मतलब एकदम टॉप पे बुझे, टॉप से हल्का नीचे बचे, टॉप से हल्का नीचे रहेगा, ध्यान रखें एक्रोसेंट्रिक को ध्यान रखें। सभी के बच्चे टर्मिनोलॉजी को आप अच्छे से समझ गए। Metacentric middle, metacentric middle, sub metacentric, sub terminal, acrocentric top से हल्का नीचे, एक्रोसेंट्रिक टॉप से हल्का नीचे, टीलोसेंट्रिक एकदम टॉप पर। बहुत आसान है बच्चे, डेफिनेशन बार बार NCERT को पढ़ने के रटने की जरूरत नहीं है, कंसेप्ट सीखें। यही है कि आप अच्छे जगह से पढ़ेंगे, अच्छी जगह से सुनेंगे, अच्छे जगह से मटेरियल लेंगे बच्चे, आपको आसानी से ब्रेन में घुस जाएगा बच्चे। देखिए कितना आसानी से बता दिया, NCERT में कितना लिखा हुआ है, हो सकता है आपके ब्रेन में ना घुसा हुआ अभी भी, लेकिन आसानी से फिर से बता देते हैं। मेटासेंट्रिक, मेटा मतलब क्या होता है, मिडिल, मिडिल मतलब बीच में। जब भी बीच में होगा सेंट्रोमियर तो ऊपर का आर्म और नीचे का आर्म क्या होगा बच्चे, बराबर होगा, इक्वल आर्म हो जाएगा। और ट्रिक तो बता ही दिए हैं, एम भी मंजेश वर्मा, हो गया खत्म। सब मेटासेंट्रिक, सब टर्मिनल, सब टर्मिनल मतलब हल्का ऊपर, जो सेंट्रोमियर होगा हल्का ऊपर होगा, हल्का ऊपर होगा तो एक छोटा आर्म बनेगा, एक लंबा आर्म बनेगा, ठीक है। आर्म रेशियो पूछ दी तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। शॉर्ट आर्म को हमेशा आपको बताएँ तो पी आर्म कहते हैं, लॉन्ग आर्म को क्यू आर्म कहते हैं, ठीक। सब मेटासेंट्रिक साला, सब मेटासेंट्रिक एल शेप। फिर है एक्रोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक सब क्या बच्चे टॉप से हल्का नीचे, ध्यान रखिए एक्रोसेंट्रिक में क्या था, टॉप से हल्का नीचे। देखिए ये टॉप है, उससे हल्का नीचे है सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर हल्का नीचे है, तो देखिए एक बहुत बड़ा हो गया, एक बहुत छोटा हो गया, एक बहुत बड़ा आर्म हो गया, एक बहुत छोटा आर्म हो गया बच्चे, इसलिए आर्म रेशियो मैक्सिमम यही होता है एक्रोसेंट्रिक में, वो हम अपने नोट्स में भी आपको पहले बता चुके हैं, ठीक। अजय, अजय बताए थे, कोई आपका मित्र हो Ajay, acrocentric J shape. Telocentric, telocentric देख लीजिए बच्चे, एकदम टॉप पर रहेगा, एकदम टॉप पे रहेगा, टीलोसेंट्रिक होगा, I shape, T I plasmid, T I plasmid I shape. तो सभी को बच्चे हम अच्छे से बता दिए हैं। और नीट का ये जो क्वेश्चन था, the shorter and longer arm of sub metacentric chromosome are referred to as, तो शॉर्टर को क्या कहेंगे, पी आर्म कहेंगे, लॉन्गर को क्यू आर्म कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही है, सेकंड ऑप्शन सही है, पी आर्म, पेटाइट आर्म, उसी को शॉर्टर आर्म भी कहते हैं बच्चे, ओके। तो प्लीज़ हमें बच्चे कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, अगर हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ कमेंट में कुछ भी फीडबैक दें, आपको कहीं इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है वो भी आप हमें बता सकते हैं। आपको ये नोट्स अवेल चाहिए तो आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं बच्चे, हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, आपको नोट्स पर आएंगे बता देंगे, वहाँ पर अपलोड कर देंगे। और इसके अलावा भी कोई टॉपिक में कोई दिक्कत हो बच्चे, कोई भी टॉपिक में कोई दिक्कत हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, चाहे नीट का हो, ग्रेजुएशन का हो, msc entrance exam से रिलेटेड हो, कोई स्टडी मटेरियल चाहिए तो बच्चे अच्छे से हम बताएंगे, प्लीज़ मैसेज करें, अपना ख्याल रखें। एक देखिए मोटिवेशन लाइन है, चिंता से श्रेष्ठ चिंतन है, चिंता करना छोड़ दीजिए बच्चे। एकदम गांव घर में एक कहावत है, चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर। चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर। ना ही चिंता करें ना ही दुख ले बच्चे, जो होगा होगा, अच्छा ही होगा। चिंता से श्रेष्ठ चिंतन है, चिंता जो करिएगा उसमें आपका चतुराई भी घट जाएगा। उससे अच्छा है कि चिंतन करें, किसी चीज़ पर सोचें, क्योंकि चिंता तनाव देती है, चिंता आपको तनाव देगी बच्चे, और चिंतन समाधान की ओर ले जाती है। चिंतन कीजिएगा, सोचिएगा, किसी अच्छी चीज़ के बारे में विचार कीजिएगा तो आपको समस्या का समाधान मिल जाएगा। कहते हैं जहाँ समस्या हो वहीं समाधान होता है, जहाँ समस्या हो वहीं समाधान होता है। चिंता आने वाले दुख को कम नहीं करती, वरन आज के सुख को भी छीन लेती है। चिंता करने से आपका दुख तो समाप्त नहीं होगा, अपितु आज जो आप, आज जो आप कोई सुख अनुभव कर सकते हैं वो भी आपसे छीन लेगा बच्चे, ओके। जैसे चिड़िया को देखो, वो भविष्य के लिए अपने बच्चों को घोंसला नहीं देती। चिड़िया भविष्य के लिए अपने बच्चों को घोंसला नहीं देती, अपितु उनको पंख देकर उड़ने की कला सिखाती है, उसको पंख देकर उड़ने की कला सिखाती है बच्चे। तो अच्छे से आप समझ गए होंगे। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना प्रीसियस फीडबैक दे बच्चे, कैसा लगा बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बच्चे, जुड़े रहें। धन्यवाद दोस्तों।